मैंने जो इशूज उठाए थे पब्लिक में पेपर लीग के इशूज हम लोगों ने उठाए थे बहुत महत्पून है जो यंग लोगों को प्रभावित करता है हमारी जो पब्लिक सब्स कमिशन है उसको हम कैसे रिफॉर्म करें उसको कैसे और फुकता बनाएं कैसे पारदरशी बनाएं और जवाबदेई बनाएं जो पिछली सरकार के करप्शन के इशूज थे उन सब बातों को मैंने कई समय से मैं पब्लिक में रख रहा था और मुझे है उन सभी बातों को उन सभी इशूज का संग्यान पूरी तरह AICC ने लिया है और इस सभी पर कारवाई करने के लिए भी आगे गरूप रिखा बनाई है मुझे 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 खुशी इस बात की है कि कॉंग्रेस पार्टी ने नौजवानों के इशूज, करप्शन के उसको भी हम कैसे और जवाब देई और ऐसे लोगों को महां बिठाएं जो एक अच्छे बैग्राउंड से हैं ताकि लोगों के मन में जहन में कॉंफिरेंस हो नौजवानों के में जब इंटिव्यू देने जाएं एक्जान देने जाएं इन तमाम इशूज पर पार्टी न में जहां कर देखें बाजपक के कारेकाल में जो तमाम करप्शन हुए हैं उस पर सरकार गंभीर है और कारवाई भी करेगी और मैं ऐसा मानता हूं कि करप्शन एक ऐसा मुद्दा है जो जन जन को प्रभावित करता है इस इशू को कॉंगेस पार्टी इलेक्शन इशू बन पिछले दो दस्ट से ज्यादा मुझे जो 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 जिम्मेदारे कॉंगेस पार्टी ने दी है केंदर में दी है राज में दी है विधान सभा हो लोक सभा हो केंद की सरकार हो राज की सरकार हो संगठन की जिम्मेदारे दी हो जो मुझे जिम्मेदारे दी है उसको पूरी नि सब्सक्राइब करें जो आपी नराज़ी बनी हुई उखता बोचुकिये सारी बात सपस्टूप से प्रेस कॉम्स में बोल चुके तो कॉंग्रस की बड़ी बैठाक राजस्थान को लेकर हुई है जिसमें राहूल गांधी मलिका अजुन खड़ गे समेर्ट कॉंग्रस के तमाम बड़े नेता मौझूद थे और अब बैठाक खत्म हो गई है और देखिए कॉंग्रस की बैठाक खत्म होने के बाद सचिन पाल करेंगे और सरकार बनाएंगे अलाकमान ने मेरी बात को सुना है और मेरी बात को माना भी है यानि कि राजस्थान में वधान सबाद चुनाव होने हैं उससे पहले कॉंग्रस की बड़ी बैठाक और उसके बाद सचिन पालेट का ये अहम बयान